पूर्व विदेश मंत्री जस्वंत सिंग की पुत्रवधू चत्रा सिंग के नाम से फेस्बुक पर फर्जी अकाउंट चल रहा था इस बात का पता उन्हें तब चला जब किसी ने उनके नाम से बनाए गए इस फर्जी अकाउंट पर अशलील तस्वीरों को अपलोड कर दिया जिस पर कई भद्दे कमेंट्स भी आने लगे चित्रा सिंग ने जब फेस्बुक पर अपने नाम से चलाया जा रहा फर्जी फेस्बुक अकाउंट देखा तो उनके होश भी उड़ गए पूर्व विदेश मंत्री जस्वन सिंग की पुत्रवदू चित्रा सिंग ने एक कम्प्लेंट दर्ज करवाई है जिसमें कहा गया है कि उनके नाम से फर्जी फेस्बुक आईडी चलाई जा रही है जिस पर एस्पी ने ततकाल कारवाई करते हुए फेस्बुक को लेटर लिखा है और अब उस फर्जी आईडी चलाने वाले की तहकीकात सुरू हो गई है इस वाकिये के बाद चित्रा सिंग अपने पती मानवेंदर सिंग के साथ स्पी दफ्तर पहुँच गई और लिखत में अपने शिकायत भी दर्ज करवाई देखिए यहां से पूरुए MP और MLA रहे हुए स्री मानवेंदर सिंगी की धर्म पतनी स्रिम्ती चित्रा सिंगी की तरफ से एक कंप्लेंट इस कारेले को प्राप्त हुई थी उस में फेस्बुक के कोई कॉमेंट्स और कुछ पिक्चर्स के बावले को देके सिकायत है इस बारे में सिर्मान पुलिस अधिक सिक मौदे ने उसको परकिरिया में डालते हुए उसका जनरेशन कहां से हुआ कौन उसका IP एडर्स क्या था इसके बारे में जो कंसर्निंग जो सिस्टम है हमारा उस as per law उसकी कारवाई के तहट पत्र लिख दियें और उसकी रिपोर्ट आने के बाद अग्रिम लीगल एक्षन उसमें लिया जाएगा पौर्वसांसद मानवेंदर सिंग की पत्री चित्रा सिंग के नाम से फेस्बुक पर ये फर्जी अकाउंट काफी वक्त से चलाया जा रहा था यहां तक के पिछले लोगसभा चुनाव में जब मानवेंदर सिंग ने जैसल मेर बार मेर से कॉंग्रस की टिकेट पर चुनाव दाड़ा था तब भी चुनावी गतिविधी को इस अकाउंट पर अपलोड किया जा रहा था लेकिन पिछले कुछ दिनों से इस अकाउंट पर आपत्ती जनक पोस्ट अपलोड किये जाने लगे जिसका पता लगते ही पॉलिस को खबर दी गई पॉलिस ने आरोपी की सरगर्मी से तलाश शुरू कर दी है ताकि जल्द से जल्द उससे सलाखों के पीछे पहुंचा दिया जाए राजस्थान तक किसी भी महिला के साथ ऐसी अभध्रता की आलोचना करता है लेकिन बड़ा सवाल तो ये है कि एक बड़े राजनीतिक परिवार की महिला सदस्य के साथ अगर ऐसा हो सकता है तो एक आम महिला के लिए साइबर सुरक्षा कस्तर राज में क्या है राजस्तान तक के लिए बार मेर से दिनेश बहरा की रिपोर्ट